Hello friends, welcome to my channel step by step gardening. Friends, आज मैं फिर से आप लोगों से एक सकुलेंट प्लांट की वीडियो ही शेयर करने वाली हूँ, क्योंकि आप लोग को मैंने पहले भी कई बार बताया है कि मुझे सकुलेंट बहुत पसंद है और काफ़ी अच्छा कलेक्शन हो गया है धीरे धीरे एक एक प्लांट ऐड करते हुए। तो आज की वीडियो भी सकुलेंट प्लांट पे है। ये भी प्लांट बहुत ज़्यादा ब्यूटीफुल है और आप देख सकते हैं कुछ अलग तरह का लुक दे रहा है। अलग अलग वैरायटी के प्लांट गार्डन में ऐड करना मुझे अच्छा लगता है। अगर आप मेरे ओल्ड व्यूअर हैं तो आप लोगों ने देखा होगा कि कई सारी अलग अलग वैरायटी सकुलेंट की मेरे चैनल पे अपलोड है। तो मैं जो भी प्लांट ऐड करती हूँ गार्डन में उसकी केयर वीडियो चैनल पे अपलोड कर देती हूँ, ताकि अगर वो प्लांट आपको पसंद आए और आप वो प्लांट अपने गार्डन में लाएँ तो उसकी केयर कैसे करनी है वो आप मेरी वीडियो को देखकर ईज़िली कर पाएंगे। तो इसी पर्पज़ से सभी प्लांट की केयर वीडियो मैं अपलोड करती रहती हूँ। हर प्लांट की नीड्स अलग होती है और उनको केयर करने का तरीका भी अलग होता है। अगर आपने उनकी ज़रूरतों को पूरा किया और प्रॉपर उसकी देखभाल की तो प्लांट सालों साल आपके गार्डन में बना रहेगा। और अगर छोटी सी भी मिस्टेक हुई सकुलेंट प्लांट के साथ तो वो प्लांट बहुत जल्दी डाई हो जाता है, क्योंकि काफ़ी सेंसिटिव प्लांट होते हैं। खूबसूरती के साथ साथ सेंसिटिव भी होते हैं, लेकिन अगर आप उसकी ज़रूरतों को पूरा करते रहते हैं और छोटी छोटी बातों का ध्यान रखते हैं ना, तो ये हमेशा आपके गार्डन की ब्यूटी बढ़ाते रहेंगे। इस प्लांट का नाम है Crassula मॉस्कोसा। साउथ अफ्रीका इसका नेटिव कंट्री है और फैमिली इसकी क्रेसुलेसी है। बहुत ही ब्यूटीफुल प्लांट होता है। क्रेसुला का ही एक वैरायटी है ये और क्रेसुला की अदर कई वैरायटी मेरे गार्डन में ऐड है, उनकी वीडियो भी चैनल पे अपलोड है। आप मेरे चैनल पे सर्च करेंगे क्रेसुला प्लांट तो कई वीडियो आपको दिख जाएंगी और आप उसकी केयर वीडियो देख पाएंगे। तो क्रेसुला में इतनी खूबसूरत वैरायटी आती है कि मैं जो भी प्लांट देखती हूँ बहुत पसंद आ जाता है और उसे मैं अपने गार्डन में ऐड करके अपने गार्डन की खूबसूरती बढ़ाती हूँ। तो उन्हीं में से एक है क्रेसुला मॉस्कोसा का प्लांट। इसके कई अदर नेम भी हैं फ्रेंड, अलग अलग नामों से इस प्लांट को जाना जाता है। इसे watchchainplant भी बोलते हैं, क्योंकि आप देख सकते हैं इसकी बनावट बिल्कुल चेन की तरह ही है। अगर आप इसकी सिंगल सिंगल ब्रांच देखें तो बिल्कुल चेन जैसा लुक आ रहा है, इसलिए इसे Chain plant भी बोलते हैं। इसे Princess pine के नाम से भी जाना जाता है। इसे zipperplant भी बोलते हैं, क्योंकि कुछ जिप जैसा लुक भी आ रहा है इनकी जो ब्रांचेज हैं उनका। और इसे crassularatailplant भी बोलते हैं। इसकी ब्यूटी बहुत ज़्यादा है। बनावट तो कुछ अलग सा ही है, पतली पतली सी ब्रांचेस से ही ये प्लांट बना हुआ है। जब मैंने इस प्लांट को नर्सरी से परचेज़ किया था तो बहुत ही छोटा सा प्लांट था, लेकिन अब इसे काफ़ी टाइम हो चुका है मेरे गार्डन में और अब मैं इसकी प्रॉपर केयर कर रही हूँ तो प्लांट बहुत अच्छी ग्रोथ में आ गया है, बुशी लुक बना चुका है। और हर तरफ से देखिए इसकी वाइन जो है ना वो हैंग होने लगी है। देखिए यहाँ से कितने नीचे तक हैंग हो चुका है।
तो अगर आप इस प्लांट को हैंगिंग बास्केट में लगाते हैं तो भी ब्यूटीफुल सा लुक देगा, और अगर इसे सिंपल पॉट में लगाया जाता है, जैसे मैंने सिंपल पॉट में लगाया है, क्यों, क्योंकि मेरे पास हैंगिंग का स्पेस है ही नहीं, तो इस तरह से सिंपल पॉट या हैंगिंग बास्केट में लगा के आप इसकी खूबसूरती को बढ़ा सकते हैं। तो आपको कैसा SoilMixture लेना है, सकुलेंट प्लांट जितने भी होते हैं ना, उन्हें सैंडी सॉइल पसंद आता है। तो आप जब भी, भी सकुलेंट की सॉइल बनाएं उसमें एक हिस्सा गार्डन सॉइल तो रखेंगे ही रखेंगे, उसमें रिवर सैंड की मात्रा ज़्यादा रखनी है। अगर आपने उसमें रिवर सैंड ज़्यादा डाला तो प्लांट कभी भी मरेगा नहीं, उसमें एक्सेस वाटर होता भी है तो वो ईजिली ड्रेन आउट हो जाएगा। और हाँ, पॉट में जब सॉइल भरेंगे आप लोग तो उसमें ड्रेनेज सिस्टम का ध्यान रखेंगे। SoilMixture में आप थर्टी परसेंट गार्डन सॉइल लीजिए, फिफ्टी परसेंट आप उसमें रिवर सैंड ऐड कीजिए और ट्वेंटी परसेंट Compost ऐड करेंगे, क्योंकि जब हम SoilMixture डालते हैं पॉट में और प्लांट को रिपोर्ट करते हैं तो न्यू सॉइल होने की वजह से प्लांट बहुत तेज़ी से ग्रोथ करता है। तो अगर उसमें अच्छा सा Compost ऐड करेंगे तो प्लांट की ग्रोथ और अच्छे से हो जाएगी और जल्दी ही आपका प्लांट इस तरह से बुशी लुक में आ जाएगा। तो ये SoilMixture परफेक्ट है। उसमें थोड़ा सा नीम खली पाउडर ज़रूर डालिएगा, क्योंकि उससे प्लांट में पेस्ट वगैरह के चांसेस नहीं रहते हैं। तो ये SoilMixture लेना है आपको। उसके बाद इसमें वाटर की रिक्वायरमेंट क्या होती है, सकुलेंट प्लांट मैंने पहले ही बताया बहुत ज़्यादा सेंसिटिव होते हैं, ज़रा सी मिस्टेक हुई नहीं और प्लांट मर जाएगा। तो इसलिए वाटरिंग का ध्यान रखेंगे, हमेशा सॉइल को चेक करके वाटरिंग करनी है। जब सॉइल ड्राई है तो आप उसमें वाटरिंग कीजिए। मैं आपको दिखाती हूँ, देखिए मेरे गार्डन में मैंने बताया कई सारे सकुलेंट के प्लांट ऐड हो चुके हैं, तो मैं हमेशा इसकी सॉइल को ड्राई रखने की कोशिश करती हूँ। बहुत अच्छे से ड्राई हो जाता है ना सॉइल, तभी मैं इसमें वाटरिंग करती हूँ। तो इसलिए जो सकुलेंट होते हैं वो मेरे गार्डन में टिके रहते हैं, डैमेज नहीं होते। तो आपको भी ऐसे ही वाटरिंग करनी है, सॉइल को ज़्यादा से ज़्यादा टाइम ड्राई रखना है और उसके बाद कुछ टाइम बाद उसमें वाटरिंग करेंगे। तभी भी एक्सेस वाटर नहीं करना, थोड़ा सा पानी डालेंगे ना तो प्लांट उस वाटर को एब्जॉर्ब कर लेता है अपने आगे की नीड्स को पूरा करने के लिए, और उसके बाद प्लांट अच्छे से ग्रोथ करता रहेगा और उसके डैमेज होने के चांसेस ख़त्म हो जाते हैं। तो इस तरह से लिमिटेड वाटरिंग करनी है। उसके बाद Sunlight की नीड बताऊँ मैं आप लोग को, इसकी Sunlight की नीड अच्छी होती है। फ्रेंड, जितने भी सकुलेंट प्लांट होते हैं उसमें से ज़्यादातर प्लांट विंटर में ही ग्रोथ करते हैं और कुछ प्लांट होते हैं जो समर में ग्रोथ करते हैं। तो जो भी विंटर ग्रोइंग प्लांट होते हैं उन्हें फुल डे की Sunlight में रखेंगे। जितनी अच्छी Sunlight देंगे उतना ही अच्छा प्लांट ग्रोथ करेगा। उसके बाद समर टाइम में इसे फुल सन से बचाना होगा, आपको इनडायरेक्ट ब्राइट Sunlight में रखना होगा, अदरवाइज़ तेज़ धूप से भी इनकी लीव्स तो बर्न हो ही जाती है, साथ में इस प्लांट के मरने के चांसेस भी रहते हैं। कई प्लांट मेरे ख़राब हो चुके हैं, तो मुझे काफ़ी अच्छा एक्सपीरियंस हो गया है, इसीलिए मैं आप लोग को बता रही हूँ कि डायरेक्ट सन से बचाएंगे आप समर टाइम में तो प्लांट आपके गार्डन में बना रहेगा।
तो ये हो गई इसकी Sunlight की रिक्वायरमेंट। बिल्कुल ऐसे ही Sunlight देना है आपको अपने Crassula Muscosa के प्लांट को। इसमें Compost की क्या नीड होती है वो भी बता देती हूँ। देखिए, जब इसका ग्रोइंग सीजन है तो स्टार्टिंग में ही आप इसमें Compost ऐड कर देंगे। जैसे ये विंटर में ग्रोथ कर रहा है तो, तो आप सितंबर अक्टूबर में इसमें अच्छा सा कोई Compost ऐड कर देंगे, सॉइल की गुड़ाई कर देंगे और इसमें लिमिटेड वाटरिंग करते रहेंगे तो प्लांट अच्छे से पूरे सीज़न ग्रोथ करता रहेगा और बार-बार इसमें Compost की नीड नहीं होती। तो अगर साल में सिर्फ एक बार भी आप इसमें Compost ऐड कर देते हैं तो प्लांट अच्छी ग्रोथ करता रहता है। उसके बाद इसका propagation बताती हूँ मैं। propagation तो बहुत ईजी है Crassula Muscosa के प्लांट को ग्रो करना। एक तो ये स्टेम कटिंग से ग्रो हो जाता है। देखिए आप इसकी एक इंच, दो इंच, तीन इंच कितनी भी छोटी ब्रांच लेंगे ना, इतनी छोटी सी ब्रांच अगर आप सॉइल में रख देते हैं तो ये सॉइल के टच में आते ही रूटिंग करने लगता है। और इसकी ब्रांचेस फ्रेंड बहुत ज़्यादा सॉफ्ट होती है, हल्का सा टच होने पर भी ना ये टूटने लगते हैं। उसके बाद देखिए मैं इसमें बताऊं आपको, इसमें इस तरह से रूट्स बनने लगे हैं, आपको कैमरे में दिख रहा होगा। देखिए ब्रांच में इस तरह से रूटिंग शुरू हो गई है। जैसे जनवरी का महीना चल रहा है तो इस समय इसे प्रोपोगेट करना बहुत ईजी है। अगर आप इस रूटिंग वाले हिस्से को लेके सॉइल में लगाते हैं तो जल्दी ही ये रूट्स सॉइल में सेट हो जाएंगे और इसमें तेज़ी से ग्रोथ स्टार्ट हो जाएगी। तो आप इस तरह से इसे ब्रांच के थ्रू प्रोपोगेट कर सकते हैं। तो ये है इसका propagation, स्टेम के थ्रू इसे प्रोपोगेट करते हैं। कई बार फ्रेंड प्लांट में पेस्ट का अटैक हो जाता है तो इस कंडीशन में आपको क्या करनी है, सकुलेंट प्लांट काफ़ी सेंसिटिव होते हैं, मैंने स्टार्टिंग में ही आपको बताया है। तो आप इस पर किसी भी पेस्टिसाइड का स्प्रे ना करें। आप इस पर नीम ऑयल का स्प्रे कर देंगे ना तो बहुत ईजिली जो पेस्ट लगे हैं वो रिमूव हो जाएंगे। तो ये थी इसकी complete care. मैंने सारी ही इसकी ज़रूरतें बता दी हैं किस तरह से आप इस प्लांट को ट्रीट करेंगे कि इसकी लाइफ लॉन्ग हो जाएगी आपके गार्डन में और ये आपके गार्डन की खूबसूरती बढ़ाता रहेगा। तो मुझे यकीन है आप लोग को ये Crassula Muscosa का प्लांट पसंद आएगा। पसंद आए तो आप भी इसे अपने गार्डन में ऐड कीजिए। मेरी वीडियो को लाइक कर दीजिए, कमेंट करके भी बताइए कि ये प्लांट कैसे लगा और दोस्तों से भी शेयर कर दीजिए ताकि वो भी इसका फ़ायदा उठा सके। और मुझसे जुड़ जाइए मेरे channel को SCRIBE करके, तभी आप ऐसी informative वीडियो मेरे channel पर देख पाएंगे और अपने प्लांट की केयर कर पाएंगे। जल्दी किसी नए टॉपिक पे आप लोगों से मुलाकात करूँगी, तब तक अपना और अपने गार्डन के सभी प्लांट का ख्याल रखिए। Bye friends, happy gardening.